बिद्यार्तियों, आज फिर मेरे द्वारा आपके लिए एक वीडियो लेक्चर तयार किया गया है जो की, what is the professional misconduct provided in the legal profession साइद आपको देखकर ये लग रहा होगा कि इस पर मेरा आप एक वीडियो लेक्चर अल्रेडी पहले देख चुके हैं लेकिन नहीं बिद्यार्तियों थोड़ा सा अंतर है, मेरे द्वारा इससे पहले दिये गए वीडियो लेक्चर में और इसमें क्लासिफिकेशन क्या है, मिस्कंड़क्ट का बर्गी करना बताए गया था कि क्लासिफिकेशन क्या है, लेकिन आज जो मेरे द्वारा वीडियो लेक्चर आपके लिए तयार किया गया है उसमें मेरे द्वारा ये बताने का प्रियास किया जा रहा है कि कौन-कौन से ऐसे professional misconduct है जो नहीं करना चाहिए यानि कि जिन पर रोक लगी है या फिर हम एक सामाने भासा में बात करें तो एक अधिवक्ता को नियायले में कौन-कौन से कार है जो नहीं करना चाहिए जिनके कर करने पर professional misconduct create हो जाएगा बात समझ में आई यानि कि ऐसे कारे जो एक अधिवक्ता को नहीं करना चाहिए अगर वो नयायले में करता है तो उसके द्वारा इन कारे को किये जाने पर व्यवसायक कदाचार जन्म ले लेगा विद्धियार्तियों समझते हैं एक एक करके मिसकंडक्ट हम पहले समझ चुके हैं हमें समझना है ये चीज प्रोविटेट कौन-कौन से ऐसे प्रोविटेट मिसकंडक्ट है जो नहीं करना चाहिए जिनके करने पर रोक लगी हुई है यानि कि बात हमने ये तो समझी कि कि प्रोविटेट क्या है इसके प्रकार भी मैंने बताय थे क्लासी प्रकेशन भी बताया लेकिन इसके बावजुद इसके आगे की बात है कि कुछ ऐसे प्रोफेशनल मिसकंडक्ट हैं जिन पर रोक लगी हुई है ये तो करना ही नहीं है और अगर ये किये तो फिर ठीक नहीं हो गए कदिवक्ता के लिए उसका पूरा भविश से चोपट हो सकता है नम्मर फर्स्ट डेफिनिशन ऑब मिसकंडक्ट आप सभी पहले से जानते हैं कि विवसाइद कदाचार किसे कहते हैं प्रोफेशनल मिसकंडक्ट किसे कहते हैं मुझे ये बताने की जरूवत नहीं है और विद्यारतियों मुझे नहीं लगता है कि साहद आपको भी ये जान स्वाविटब्स कंडक्ट बाट इस अमिलस अबाउट टू प्रोविटट मिसकंडक्ट के संब्सक्डब्स में एक से लेकर साथ तक मैंने यहां misconduct बताएं इन misconduct मैंसे कोई भी conduct अगर आपके द्वारा किये जाता है तो misconduct कहलाएगा नमबर बन Practice without registration आसानी से समझ गए होंगे आप सभी एक अधिवक्ता अधिवक्ता कब कहलाए जाता है यानि कि ऐसे समझें एक आम आदमी अधिवक्ता कब कहलाए जाता है एक आम आदमी को अधिवक्ता हम जब कहते हैं जब कि उसके द्वारा B.A.L.L.B. या L.L.B. की गई हो अर्थात जो एहरता है eligibility है जो degree है वो की गई हो और विदी इसनातक की डिगरी करने के बाद उसमें बार काउंसिल ओफ इंडिया और स्टेट बार काउंसिल में registration कराया हो और registration कराने के बाद एक सूची निकलती है उस सूची में उसका नाम अधिवक्ताओ के साथ लिखाओ अर्थात advocate list में उसका नाम as a advocate enrolled होना चाहिए यानि कि अधिवक्ता के लाने के लिए सर्ते तो कई सारी हैं लेकिन हम यहां सिर्फ दो सर्तों की बात करेंगे नम्मर एक अधिवक्ता के लाने के लिए एक व्यक्ति को log erigate होना चाहिए और after then log registration it must be compulsory registered in a state bar council and bar council of India and enrolled in a advocate list as a advocate यानि कि इसना तक विदी इसना तक होना चाहिए और bar council of India और state bar council में registered होना चाहिए और अधिवक्ता सूची में उसका नाम अधिवक्ता के तोर पर होना चाहिए तभी वो व्यक्ति अधिवक्ता कहला सकता है अगर इन दोनों काम में से किसी के भी विना उसने यहां प्रैक्टिस की तो यह misconduct कहलाएगा और ऐसा misconduct prohibited है रोक लगी सेकेड प्रैक्टिस विदाउट eligibility यहां हम बात कर रहे थे सिर्फ रहे स्टेशन की यानि कि यहां प्रैक्टिस करता है तो रोक लगी थी और ऐसी कंडिशन में कोई व्यक्ति काला कोट पहन कर गले में बेंड लगा कर कोट में खड़ा है तो आम आदमी जब कोट में आएगा तो उसे तो यही लगेगा कि यह advocate है और उसमें भी अगर उम्र जादा है बाल सफेद है तो definitely experience holder advocate है ध्यान रखिए विद्यारतियों यह profession ऐसा है जिसमें नए लोगों से पुराने लोगों पर विश्वास जादा होता है जिनके बाल सपेद है जिनकी उम्र जादा है लगेगा इनको अनुवप जादा होगा इनी को हम अपने case में यह एड़ोकेट अपॉइंट कर लेते हैं लेकिन यह क्या पता कि ना इनके पास लोग इरिज्विशन की डिग्री है ना रिस्टर्ड है उसकाला कोट है अब गले में बैंड है और इसी कंडिशन में अगर आप एलिजिवल नहीं है लोग इरिज्विट नहीं है आपको कार कि अदर प्रोफेशन literature एक अधिवक्ता का का रे पोथ जिम्मेदारी का कार है विद्यारति हो इतनी जिम्मेदारी का कार है कि अगर वह कि उसम्हें स्टड़ी नहीं करता है परिस्टि और समझता हैि दस्तांवेजों को नहीं पढ़ता हैs case reference नहीं देखता है, law नहीं पड़ता है, तो definitely वो अपने case में argument अच्छे से नहीं कर पाएगा, और अगर argument अच्छे से नहीं कर पाएगा, तो अधिवक्ता का नुपसान कुछ नहीं होगा, फीस पूरी मिल जाएगी, लेकिन एक बेवस, मजबूर, ब्यक्ति माना जाएगा, एक ऐसा पक्षकार जो विश्वास करके आपके पास आया था, कि वकिल साब मुझे बचा लेंगे, मैंने कुछ की आई नहीं है, मैं बेकर सुरू, वो परिशान हो जाएगा, वो कटगरे में पहुँच जाएगा, और कटगरे से वो जेल पहुँच जाएगा, तो इसलिए, जो लोग एड़ोकेशी से जुड़े हुए हैं, इस प्रोफेशन से जुड़े हैं, उनके लिए एड़ोकेट एक 1961 में ऐसी व्यवस्ता की गई है, कि इट इसे 24 अवर वर्केंग, ये 24 गंटे की जाना वाला कार है, इसलिए आपके उपर एक बाउंडेशन है, कि आप किसी अन्य विवसाय को नहीं करेंगे, ना अन्य कोई नोकरी करेंगे, ध्यान रखें विद्ध्यारतियों, अगर कोई एड़ोकेट, एड़ोकेशी के अलावा, लीगल प्रैक्टिस के अलावा कोई अलग काम करता है, तो ये प्रोफेशनल मिसकंड़क माना जाएगा, और इट प्रोफेशनल मिसकंड़क और यहां इसको प्रोफेशनल किया गया है, इसको रोका गया है, प्रती सिद्ध माना गया है, रोग लगा दी रही है, फिप हरताल, अननेसेसरी, अनफेर, अनवांटेड हरताल पर जाना, समू बना कर कार न करना, या लोगों को कार न करने देना, इस पर भी रोग लगी हुई है, कोलीजन सबसे एहम चीज है कोलीजन अधिवक्ता और पैसा कमाने का एक सबसे सरल और सुलव रास्ता द्यान रखिए विद्यारतियों जब एक आम आदमी किसी मामले में कोट में आता है और यह कहता है कि हमारे परिवार के करा दी अब उस केस में हमारा साथ देते हुए उन हत्यारों रहा दें किस लड़ते हैं केस में जीतना था लेकश जीतने से पहले ब्रोदी पक्षकाराइंब्स कांचल से मिलगें उन कॉटी शी कम लेव फाय कशन बली पैसे लेकर अपना कीश कमजूर कर दिया और पक्षकार हार गया it is a collision it is a दूर्भी संदी एक ऐसे व्यक्ति के साथ संदी करना जिसके साथ संदी करने से किसी का हित अहित में बदल गया, इस पर यहां रोक लगी हुई है, अगर ऐसा कार कोई अधिवक्ता करता है, तो it is a prohibited misconduct, at least in a last, take to property of client, take to property of client, अगर कोई अधिवक्ता अपने हित के लिए beneficial benefit given to itself, एक अधिवक्ता अगर अपने हित को ध्यान में रखते हुए, अपने हित को ध्यान में रखते करना चाहिए, विद्यार्तियों, आज का मेरा वीडियो लेक्शर यहीं समाप्त होता है, और आगे भी आपके यत को ध्यान में रखते हुए, मेरे द्वारा वीडियो लेक्शर अपलोड होते रहेंगे, धन्यवाद।